नवरात्री के पूजन के बाद अवश्य पढ़े मा शैल पुत्री की ये कथा। शारदिय नवरात्री का शुभारम 15 अक्तूमबर से हो गया है। आज से 9 दिनों तक 9 अलग-अलग देव्यों की पूजा की जाएगी। शास्त्रों के अनुसार नवरात्री के पहले दिन मा शैल पुत्री की पूजा की जाती है। शैल पुत्री माता को उमा, सती और हम्वती आदी नामों से भी जाना जाता है। मार शैलपुत्री का वाहन विल्षब है, माता के माथे पर चंद्रमा सुशोभित है और उन्हें सफेद रंग प्रिय है इसलिए मार शैलपुत्री की पूजा में उन्हें सफेद रंग के ही वस्त्र, पुष, गाय कागी और मिठाई अर्पित करें मान्यता है कि विधिवत मार शैलपुत्री की पूजा से जीवन में शांती और सुक्स्मृध्धी का वास होता है वही मार शैलपुत्री के पूजन के पश्चात मंत्र जाप, आर्ती और कथा पढ़ना भी जरूरी माना गया है तो आईए जानते हैं मार्शेल पुत्री की कथा पौराणे कथा के अनुसार एक बार प्रजाप्ती दक्ष ने अपने घर पर यग्य का आयोजन करने का सोचा तो उन्होंने सभी देवी देवताओं को अपने यहां आने का निमंतरन भेज दिया लेकिन राजा दक्ष ने भगवान शिव को नहीं बुलाया देवी सती को लगा था कि उन्हें भी बुलावा भेजा जाएगा परन्तु उनके यहां यग्य में आने का निमंतरन नहीं आया फिर भी देवी सती को उस यग्य में जाने का मन हुआ लेकिन शिवजी ने उन्हें मना कर दिया शिवजी ने सती को बोला कि अभी उनके पास यग्य में जाने के लिए कोई निमंतरन नहीं आया है इसलिए वहाँ जाना ठीक नहीं होगा फिर भी देवी सती ने उनकी बात नहीं मानी बार-बार यग्य में जाने का आगरा करने के कारण भगवान शिव ने उन्हें जाने की अनुमती दे दी फिर देवी सती जब अपने पिता राजा दक्ष के यहां पहुँची तो जाकर उन्होंने देखा कि अपने पिता के यहां कोई भी उनसे सम्मान और प्रेम के साथ बात नहीं कर रहा था वहीं देवी सती की अन्य बहने भी उनका तथा शिवजी का मजाक उड़ा रही थी स्वयन देवी सती जे पिता प्रजाप्ती दक्ष ने भी सती का अपमान करने का मौका नहीं छोड़ा इस प्रकार वहां मौजूद सभी लोग सती के साथ रूखा व्यवहार कर रहे थे लेकिन जब सती जी की माता ने अपनी बेकी को देखा तो प्यार से गले लगा लिया परन्तु अन्य सभी का ऐसा व्यवहार देखकर सती बहुत ही दुखी हो गई तब अपना और अपने पती शिवजी का अपमान उनसे सहन न हुआ इसके बाद इस अपमान से अत्यंत दुखी होकर सती ने उसी समय वहां यग्य की अगनी में कूट कर स्वयम के प्राण त्याग दिये जैसे ही भगवान भोलेनात को इस बात की जानकारी हुई तो वे भी बहुत दुखी हो गए इसके बाद दुखी भगवान शिव क्रोज से आगबुबूला होते हुए राजा दक्ष के यहां गए और तुरंत यग्य को ध्वस्त कर दिया मान्यता है कि इसी सती ने फिर हिमाले की पुत्री शैल पुत्री के रूप में जन्म लिया उम्मीद करती हुँ दोस्तों आपको यह कहानी जरूर पसंद आई होगी अगर कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेर करना ना भूले और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले